Hello and welcome to another episode of Telly Flash, जहां हम बात करते हैं आपके फेवरेट टीवी सीरियल से जुड़े Amazing Facts की। जानिए अपने फेवरेट सीरियल से जुड़ी अनकही बातें। आज के एपिसोड में हम जानेंगे 5 amazing facts of Zee TV serial Kasamh Se. तो चलिए शुरू करते हैं पहले फैक्ट से। नंबर 1, Kasamh Se Serial का टाइटल पहले कांची रखा गया था और ये शो जब रिलीज़ किया गया तब इस शो का नाम बदलकर Kasamh Se रख दिया गया था। नंबर 2, इस शो में जय वालिया का किरदार Ram Kapoor ने प्ले किया था, पर क्या आपको पता है कि इस रोल के लिए पहले मोहनीश बहल को कास्ट किया गया था, पर इस एक्टर के साथ बात नहीं बनी, फिर Ram Kapoor ने ये रोल प्ले किया था। नंबर 3, Kasamh Se Serial में इनके लीड एक्टर्स यानी Ram Kapoor और Prachi Desai का एक रोमांटिक किसिंग सीन आने वाला था, पर Prachi Desai ने इस सीन को करने से मना कर दिया था, इसलिए लाइटिंग और कैमरा टेक्निक से एकता कपूर ने इस सीन को कंप्लीट किया था। इस 3 मिनट के सीन के लिए 3 दिन का वक्त लगा था इस सीन को पूरा करने के लिए। ये बात हाल ही में एकता कपूर ने अपने इंस्टाग्राम पोस्ट पर बताया था। नंबर 4, जब Prachi Desai इस शो के लिए चुनी गई थी तब वो सिर्फ 17 साल की थी और इस शो की वजह से Prachi Desai रातों रात स्टार बन गई थी। नंबर 5, Kasamh Se Serial 3 बहनों की ज़िंदगी के सफ़र पर बनी कहानी है, बानी, पिया और रानो की, जिसे Prachi Desai, रोशनी चोपड़ा और अरुणिमा शर्मा ने रोल प्ले किया था। पर क्या आपको पता है कि Kasamh Se Serial के एंड तक इन तीनों एक्ट्रेस ने ये शो छोड़ दिया था और Prachi Desai जो इस शो की जान रही है वो इस शो के लास्ट एपिसोड में फिर नजर आई थी। तो ये थे Kasamh Se से जुड़े 5 Amazing Facts. कैसा लगा टेली फ्लैश का ये एपिसोड और क्या कहना चाहोगे आप इस शो के बारे में, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। और I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो का लाइक और शेयर करना ना भूलें। टेली फ्लैश के इस एपिसोड में बस इतना ही, मिलते हैं अगले एपिसोड में। तब तक के लिए देखते रहिए Violamhe.